जय माता रानी। हिंदुओं का नवरात्रि परम पवित्र त्योहार है। इस दिन हमें स्नान ध्यान से बोट होकर के और बाजोट बिछाना चाहिए। बाजोट के ऊपर पवित्र जो है गंगा जल से धोना चाहिए और उसके ऊपर लाल वस्त्र बिछा देना चाहिए। लाल वस्त्र के ऊपर माता जी का फोटो या माता जी की मूर्ति स्थापित करनी चाहिए और उस मूर्ति को गंगा जल से, पंचामृत से, शुद्ध जल से स्नान करना चाहिए और फिर उनके ऊपर चुनरी ओढ़ा देना चाहिए। माता जी के सामने घट स्थापित करना चाहिए। घट स्थापित करने के लिए हमें चावल लेने चाहिए और अष्टदल नीचे बना करके उसके ऊपर कलश रख करके कलश के ऊपर साखिया बना देना चाहिए। कलश के में गंगा जल, अगर गंगा जल नहीं हो तो शुद्ध जल, और उसके ऊपर पंच पल्लव आम्र के रख कर स्थापित करके और उसके ऊपर जो है एक नारियल जो जिस जो है लाल वस्त्र में लिपटा हुआ हो और जिसके चारों ओर मौली बांधी हुई हो, वो उस जो है पंचपल्लव के ऊपर स्थापित करना चाहिए और नारियल को भी जो है तिलक करना चाहिए। पास में जवारा भी रखना चाहिए। एक पवित्र जो है मिट्टी का पात्र लेकर के उसमें शुद्ध जो है मिट्टी रख करके और जवारे बोने चाहिए। उसके बाद में माता जी का जो है सोलह श्रृंगार करना चाहिए और फिर माता जी को अक्षत, चंदन, कुमकुम, द्वादलम, ऋतुफलम, अबीर, गुलालम, सिंदूर और उसके बाद में माता जी को गंध अत्र लगा देना चाहिए। गुष्प पुष्प, माता जी को लाल पुष्प जो है और कणवीर का पुष्प मिल जाए तो वो लगा देना चाहिए। और माता जी को गंध पुष्प धूप धूप करना चाहिए। दीप दीपक जो है अगर अक्षय दीपक लगाना हो तो वो रख देना चाहिए, नहीं दीपक लगाना चाहिए। और गंध, धूप, दीप, दीपक और नैवेद्य जो है माता जी को चढ़ाना चाहिए। और उसके बाद में पास में गणेश जी की भी स्थापना करनी चाहिए। गणेश जी को गंध, पुष्प, धूप, दीप, नैवेद्य आदि से उनकी पूजा करनी चाहिए। गणेश जी और माँ गौरी की स्थापना करनी चाहिए। उसमें जो है माँ गणेश जी और माँ गौरी को गंध, पुष्प, धूप, दीप, नैवेद्य, तांबुल चढ़ाना चाहिए और गणेश जी को बिल्वपत्र चढ़ाना चाहिए और लाल पुष्प हो तो गणेश जी को लाल पुष्प चढ़ाना चाहिए। माता जी को इसकी जो है लाल पुष्पों की माला पहनानी चाहिए। गणेश जी को भी लाल पुष्पों की माला पहनानी चाहिए। और फिर जो है गंध पुष्प धूप दीप लगाकर चढ़ा करके माता जी की हमें आरती करना चाहिए। माता जी की आरती और आरती करने के बाद चारों ओर प्रदक्षिणा, दक्षिणा और पुष्पांजलि और जल लेकर के कल, कलश में, या अगर हमारे पास शंख हो तो शंख में जल लेकर के जल जो चारों अपने चारों ओर छिड़कना चाहिए। शांति शांति बोलना चाहिए। और एक मंत्र है, एम रिम श्रीम क्लिम चामुंडाई विच्चे, एम रिम क्लिम चामुंडाई विच्चे, इस मंत्र का जप करना चाहिए। और नौ दिन जो है अलग अलग देवियों की पूजा करनी चाहिए। पहले दिन शैलपुत्री, दूसरे दिन ब्रह्मचारिणी, तीसरे दिन चंद्रघंटा, चौथे दिन कुष्मांडा, पांचवें दिन स्कंद माता और छठे दिन कात्यायनी, सातवें दिन कालरात्रि, आठवें दिन महागौरी और नौवें दिन सिद्धिदात्री। इस प्रकार नौ दिन तक नवी देवियों की पूजा हमें ठाट बाट से करनी चाहिए, जिसमें घर में सुख संपत्ति होती है, धन धान्य की वृद्धि होती है, किसी प्रकार का संकट नहीं होता है, व्यापार में अभिवृद्धि होती है और व्यापार दिन दोना रात चौगुना बढ़ता है। और फिर उसके बाद में शांति पाठ करना चाहिए। शांति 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 शांति।